आपका स्वागत है द रणवीर शो क्लिप्स में। बस देखते रहो और सीखते रहो।
जब आप अभी Kashmir इन 2024 को ऑब्जर्व कर रहे हो, क्या चलता है आपके दिमाग में? एंड अभी Kashmir की रियलिटी क्या है versus 10 years ago versus 20 years ago versus 30 years ago, ये भी बताइए।
देखो, Kashmir जैसी खूबसूरती शायद ही कहीं होगी। लोग स्विट्जरलैंड की बात करते हैं, लेकिन मैं स्विट्जरलैंड भी देखा है। मैं समझता हूँ कुदरत ने जो Kashmir को खूबसूरती दी है वो बहुत दुनिया में बहुत कम जगहों पे है। थर्टी इयर्स पहले जब हम नए नए एएसपी और एसपी आए थर्टी फाइव इयर्स पहले, तो Kashmir की जो हालत बिगड़ते देखी, इतनी बुरी हालत थी कि आदमी सोच भी नहीं सकता था जो आज सिचुएशन है कि ऐसा भी दिन एक दिन आएगा। और फिर इसमें बहुत सारे उतराव चढ़ाव आए, आ, बहुत सारे किस तरह से हालात बिगड़ते बिगड़ते 90 से फिर एक ऐसी Terrorism पीक पे आ गया। लगता था Kashmir वैली पूरी उमड़ आई, और मैं नाइन्टीज का बता रहा हूँ, फिदाई अटैक हो गया, सुइसाइडल अटैक। तो उन्होंने ये फेनोमेना स्टार्ट किया आर्मी कैंप पर, सीआरपी पैरामिलिट्री कैंप पर, पुलिस स्टेशनों पर सुइसाइडल अटैक्स। उनको फिदाई नहीं कहना चाहिए, वो फिदाई बोलते हैं, हम उसको सुइसाइडल बोलते हैं। तो सुइसाइडल अटैक्स करना शुरू किए और उससे बहुत सारा कैजुअलिटीज होती थी, जैसे हमारी असेंबली पर अटैक हो गया, सेक बहुत सारी पुलिस एस्टेब्लिशमेंट पर अटैक हुआ, पुलिस स्टेशनों पर अटैक हो गया, सीआरपी और बीएसएफ के जो बटालियंस थी उन पर अटैक हो गया, आर्मी हेडक्वार्टर बादामी बाग पे अटैक हो, इस तरह के बहुत सारे अटैक्स होने लगे। मतलब इट वाज सेंसेशनल कि चार टेररिस्ट ड्रग लेके घुस गए मरने मारने पर और चार पांच लोगों को संतरियों को मारा, इस तरह के अटैक होने लगे। तो वो फेनामेना भी आहिस्ता आहिस्ता कंट्रोल। इनफैक्ट ये जो फेज था ये सुइसाइडल अटैक फेना, उसी वक्त ये पार्लियामेंट अटैक, J&K assembly अटैक, बहुत सारे अटैक्स हुए। उसके बाद फिर 2002 में इलेक्शन करवा पाए हम दोबारा, जिसमें कोलिशन गवर्नमेंट पीडीपी और कांग्रेस की, जिसमें मुफ्ती सैयद चीफ मिनिस्टर बने। तो ये एक फेज आई। उसके बाद Terrorism का in fact 2001 was the peak year of terrorism, और उसके बाद Terrorism डाउन होने लगा, क्योंकि साइमल्टेनियसली एक इशू हुआ जो ये पूरा Border एरिया था एल इंटरनेशनल Border और एलओसी। इंटरनेशनल Border है हमारे अखनूर तक, from Kathua district to Akhnoor, Jammu region का, और उसके बाद एलओसी पड़ता है। इस सारे एरिया में जब हमने बार बार टेकअप किया कि जिस तरह पंजाब में फेंसिंग करने से Terrorism कंट्रोल आप यहाँ भी करिए, तो उस वक्त की यूनियन गवर्नमेंट जो वाजपेयी जी की गवर्नमेंट थी, उन्होंने इस प्रोजेक्ट को अप्रूव किया और फिर वो Border बन, बनने से, जो फेंसिंग होने से number of terrorist came down. At a given time ढाई हजार टेररिस्ट अगर होता था नाइन्टीज में, तो फेंसिंग होने के बाद वो 200 250 तक, मतलब 90 परसेंट कंट्रोल हो गया। तो इतना इफेक्ट Border फेंसिंग से हुआ, जिसको इलेक्ट्रीफाई भी किया गया, बहुत सारे गैजेट्स इस्तेमाल करती थी फौज भी और बीएसएफ भी,
वो वो टेन परसेंट घुसते कैसे थे?
वो भी घुसते थे उसमें। देखो, Pakistan एक ऐसा डूबियस नेशन है, वो कुछ भी करेगा इसके लिए। जैसे आप पहले क्या होता था, टेररिस्टों को गाइड्स ले जाते थे, टेररिस्टों को infiltrate कराने के लिए गाइड्स का इस्तेमाल किया जाता था। वायरलेस पे बोलते थे कि आर एस पुरा में वो गाइड है, उसके साथ कंटेक्ट Pakistan आईएसआई एजेंसी, क्योंकि हमारे बीच भी ऐसे लोग हैं जो देशद्रोही हैं, जो इन मदद करते हैं, पैसे के लिए करते हैं, किसी चीज के लिए भी करते हैं। स्मगलर्स को यूज करते थे, जो ट्रांस Border स्मगलर्स होते हैं, जो Pakistan की चीज इधर और इधर की चीज उधर करते हैं, ड्रग्स लाने में मदद करते हैं, तो उन लोगों का इस्तेमाल करता था Pakistan. जब फेंसिंग हो गई तो फेंस के नीचे से टनल निकालते थे, उसमें से टेररिस्ट निकलते हैं। उस जब उस पे भी नजर रखी फोर्सेस ने, तो फेंस को इलेक्ट्रीफाई किया तो plastic chair use कर, प्लास्टिक स्टेयर्स यूज करने लगे, उसमें यू कैन अवॉइड दिस. उसके बाद अब टेक्नोलॉजी आई ड्रोन की, तो हम ड्रोन यूज करते हैं मेडिकल फैसिलिटीज के लिए, फायर सर्विसेज के लिए। हम ये आपकी नीयत पे डिपेंड करता है, Pakistan की नीयत ही गड़बड़ है ना, तो वो आ, इसको ड्रोन को इस्तेमाल करते हैं ड्रॉप करने के लिए ड्रग्स, हथियार, पिस्टल, आईडी। इवन मैंने सुना है कुछ ऐसे ड्रोन चाइना से उन्होंने लिए हैं जिससे वो टेररिस्टों को भी, मैन मैन को भी ड्रॉप कर सकते हैं। और ड्रोन का फायदा ये है कि आपको Border पे नहीं उतारना है, दस किलोमीटर अंदर ड्रोन जा सकता है। Pakistan हर चीज को इस्तेमाल उसकी, देखो आज Pakistan डाउन है, आज Terrorism में अपार्ट फ्रॉम जो दृढ़ संकल्प है आज की गवर्नमेंट, जो प्राइम मिनिस्टर मोदी की जो गवर्नमेंट है 2014 के बाद उन्होंने सख्त पॉलिसीज लाई और इसको एक फर्मली डील किया, उससे बहुत कंट्रोल हुआ। 370 के बाद सिचुएशन बहुत बदली है, लेकिन Pakistan की डीप स्टेट की नीयत में कोई चेंज नहीं आई है। वो आज डाउन है, आज उनको खाने के लाले पड़े हैं, आटा नहीं मिलता है। मैं उनकी चैनल्स देखता हूं, लेकिन उनकी कोई कहे उनकी डीप स्टेट की नीयत में कोई बदलाव आया नहीं आया। तो कल को फिर वो पैसा उनके पास होगा, वो आपको फिर यही करेंगे। इसलिए बड़ा केयरफुल रहना जरूरी है। तो मैं ये बता रहा था इस फेज में फिर जो 2001 was the peak of terrorism.
दोस्तों ऐसे ही बहुत सारे क्लिप्स अपलोड किए हैं इस चैनल पर। चैनल को एक्सप्लोर करो, देखते जाओ और सीखते जाओ।